इस लेख में हम आपको digene सिरप से संबंधित इन प्रमुख बिंदुओं पर विस्तृत जानकारी देने का प्रयास करेंगे। इस लेख में हम digene सिरप के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। हम डाइजीन एंटासिड सिरप के बारे में विस्तृत जानकारी देने का प्रयास करेंगे, जो हमारे चिकित्सा विशेषज्ञ की देखरेख में लिखा गया है। इसके अलावा हम digene सिरप के सभी पहलुओं के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले जानते हैं digene सिरप क्या है। digene जेल, जिसे digene सिरप के नाम से भी जाना जाता है, पेट की कई समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करता है। यह मुख्य रूप से पेट की समस्याओं जैसे अपच, कब्ज, खट्टी डकारें और सीने में जलन से राहत देने के लिए उपयोग किया जाता है। मुख्य रूप से कहा जाए तो digene सिरप पेट में उत्पन्न होने वाली गैस और Acidity से राहत दिलाने में मदद करता है। और यह एक शुगर-फ्री एंटासिड जेल है जो Orange और Mint के फ्लेवर में उपलब्ध है। Digene antacid Antigas gel का निर्माण Abbott India Limited द्वारा किया गया है। यह एक लोकप्रिय OTC Medicine है जो किसी भी मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन पर आसानी से मिल जाती है। digene सिरप कैसे काम करती है? digene सिरप में चार घटक होते हैं, जिसमें aluminium hydroxide, magnesium hydroxide, simethicone और सोडियम कार्बोक्सिमिथाइल सेलुलोज शामिल हैं। ये सभी घटक मिलकर काम करते हैं, जिससे रोगियों को अधिक लाभ मिलता है। digene सिरप पेट में अतिरिक्त एसिड को नियंत्रित करता है और पेट की जलन को रोकता है। पेट में अधिक गैस के कारण हो रहे सूजन और बेचैनी से राहत दिलाने में मदद करता है। यह जेल पेट में समग्र एसिड स्तर को कम करने में मदद करता है। डाइजीन स्वरूप अपच और अम्लता की भावना को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा यह पेट की गैस को कम करता है और पेट दर्द से राहत देता है। digene सिरप की खुराक क्या है? digene सिरप की खुराक लेने से पहले ध्यान रखने योग्य कुछ महत्वपूर्ण बातें। digene सिरप की खुराक डॉक्टर द्वारा निर्धारित की जाती है। वे व्यक्ति की उम्र, वजन, लिंग और स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए इसकी मात्रा बढ़ा या घटा सकते हैं। digene सिरप की खुराक दिन में दो से तीन बार ली जा सकती है और डॉक्टर द्वारा रोगी की स्थिति के अनुसार दी जाती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस दवाई का नियमित सेवन शुरू करें। digene सिरप के साथ किसी भी अन्य दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि यह अन्य दवाओं के साथ प्रतिक्रिया कर सकते हैं। यदि आप समय पर इसकी खुराक नहीं लेते हैं या बार बार खुराक बदलते हैं तो आपको वांछित परिणाम प्राप्त करने में कठिनाई हो सकती है। digene सिरप के लंबे समय तक इस्तेमाल से स्वास्थ्य के प्रति खतरा बढ़ सकता है, इसलिए इसे लंबे समय तक उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना महत्वपूर्ण है। यदि आप गलती से digene सिरप की एक खुराक लेने से चूक जाते हैं तो आप यह खुराक को समय रहते ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें, यदि यह आपकी अगली खुराक लेने का समय है तो दोनों खुराक को एक साथ लेने से बचें। इसे हमेशा ठंडी और सूखी जगह पर स्टोर करें। साथ ही इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखें। digene सिरप से क्या सब दुष्प्रभाव होते हैं? digene सिरप एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। अधिकांश लोगों को इस दवा का कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है, लेकिन अगर आप इसे रिकमेंडेड डोज से अधिक लेते हैं तो इसके कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जो सभी रोगियों के लिए अलग अलग होते हैं। ज्यादातर मामलों में digene सिरप के निम्नलिखित दुष्प्रभाव देखे गए हैं, जो इस प्रकार हैं। एक, पेट खराब। दो, दस्त। तीन, कब्ज। चार, सरदर्द। पाँच, सिर चकराना। छह, मतली। सात, उल्टी। आठ, पेट में जकड़न। नौ, सूजन। दस, पेट फूलना। ग्यारह, आंखों में धुंधलापन। बारह, छाती में दर्द। तेरह, सुस्ती। digene सिरप से संबंधित अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न। क्या मैं लंबे समय तक digene सिरप ले सकता हूँ? लंबे समय तक digene सिरप कुछ अन्य दुष्प्रभावों के जोखिम को बढ़ा सकती हैं, इसलिए यह बेहतर है कि आप इसे अपने डॉक्टर द्वारा निर्देशित के रूप में उपयोग करें। क्या digene सिरप का उपयोग करना सुरक्षित है? हाँ, digene सिरप को लेना सुरक्षित है। हालांकि कुछ मामलों में मरीजों को कुछ सामान्य और गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। ऐसी स्थिति में आपको तुरंत नजदीकी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। क्या digene सिरप की सुझाई गई खुराक से अधिक लेना सुरक्षित है? नहीं, digene सिरप की सुझाई गई खुराक से अधिक लेने से कई दुष्प्रभावों का खतरा बढ़ सकता है। यदि इस दवा की अनुशंसित खुराक से कोई अन्य समस्या उत्पन्न हो रही है तो चिकित्सक से तुरंत परामर्श करें। यदि मैं एक एक्सपायर्ड digene सिरप लेता हूं तो मुझे क्या करना चाहिए? इस दवा को खरीदने से पहले आपको इसकी एक्सपायरी डेट हमेशा जांच करनी चाहिए। यदि आप गलती से एक्सपायर हो चुकी दवा लेते हैं तो यह कई दुष्प्रभाव पैदा कर सकता है। इसके लिए आपको तुरंत नजदीकी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। क्या digene सिरप का उपयोग करने के बाद वाहन चलाना सुरक्षित है? हाँ, digene सिरप को लेने के बाद वाहन चलाना सुरक्षित है। हालांकि अगर कुछ रोगियों को दवा लेने के बाद किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव होता है तो उन्हें ड्राइविंग से बचना चाहिए। अगर मेरी स्थिति में सुधार हो तो क्या मैं digene सिरप का उपयोग तुरंत बंद कर सकता हूँ? नहीं, बीच में इस दवा का उपयोग बंद करना पूरी तरह से उस स्थिति को ठीक नहीं कर सकता है जिसके लिए डॉक्टर ने इसे निर्धारित किया है। स्थिति में सुधार का अनुभव होने पर भी अचानक दवा रोकने या बदलने से पहले एक डॉक्टर से परामर्श किया जाना चाहिए। क्या digene सिरप को शराब के साथ मैं ले सकता हूँ? नहीं, इस दवा को शराब के साथ लेना उचित नहीं है, क्योंकि यह दवा के प्रभाव को कम कर सकता है, जिससे आपको सही परिणाम प्राप्त करने में कठिनाई हो सकती है।